दोस्तों नमस्कार। भारत की राजनीति करवट ले रही है 2024 को लेकर। 2024 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर हो सकता है आपकी नजर में विपक्ष की पहलकदमी हो, विपक्ष की चहलकदमी हो, विपक्ष की एकजुटता को लेकर प्रयास हो, लेकिन जब राजनीति करवट लेती है तो उसका मतलब उस दौर में सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों को लेकर राजनीतिक सत्ता से हटकर कोई दूसरा भी कुछ सोच रहा होता है और उसे यह लगता है कि राजनीतिक सत्ता अपने तौर पर उतनी सफल हो नहीं पा रही है जिस विचार के आसरे इसे बनाया गया, इसे खड़ा किया गया। यह कौन हो सकता है? भारत के भीतर में पहचान लिए हुए सामाजिक और सांस्कृतिक संगठन के तौर पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, वहीं से निकलती है bjp और वहीं से निकलता है प्रचारक जो इस देश का प्रधानमंत्री भी बन जाता है। लेकिन उस प्रचारक को प्रधानमंत्री पद तक लाने में किसी का योगदान होता है तो उसी RSS और उन्हीं स्वयंसेवकों का होता है, जहां से खुद राजनीति का ककहरा और उसके शुद्धिकरण का पाठ प्रचारक ने पढ़ा और पढ़ाया और उसके बाद राजनीति में आकर परिस्थितियों को आगे बढ़ाते हुए bjp की सत्ता को इस देश के भीतर में काबिज किया। लेकिन पहली बार 2024 के मद्देनजर RSS के भीतर एक साथ बहुत सारे सवाल हैं और मौजूदा राजनीतिक सत्ता यानी नरेंद्र modi की सत्ता के भीतर भी उन सवालों का जवाब दे पाने की स्थिति में वो नहीं है। जिस चुनौती का जिक्र राजनीतिक करवट के तले अगर जो विपक्ष के तौर पर देख रहा है, यानी nitishkumar का घूमना, समूचे विपक्ष को एकजुट करना, विकल्प के तौर पर खुद को पेश करने के लिए हुनरमंद तरीके से चीजों को परोसना और दूसरी तरफ congress का कदम ताल करते हुए इस देश को नापने की परिस्थिति, उससे ज्यादा बड़ी चिंता इस वक्त राजनीतिक सत्ता को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के भीतर चल रहे उथल पुथल को लेकर है। यह उथल पुथल सत्ता द्वारा लिए जा रहे निर्णयों को लेकर है जो संगठन में दखल दे रहे हैं। उसी का असर है कि एक दिन पहले ही 15 राज्यों के प्रभारियों को बदल दिया गया। असर उसी का है। उन प्रभारियों की फहरिस्त में जो सबसे ताकतवर प्रभारी इससे पहले थे सुनील बंसल, जो उससे पहले उत्तर प्रदेश में एक लिहाज से yogi adityanath के मुख्यमंत्रित्व काल में कहीं ज्यादा उनसे भी ताकतवर हुआ करते थे, और जब 2022 की जीत के बाद yogi adityanath मुख्यमंत्री बने तो सुनील बंसल को वहां से हटाया गया, लेकिन 3 राज्यों का प्रभारी बनाया गया। उन 3 राज्यों में से 2 राज्यों के प्रभारी के तौर पर कल उन्हें हटा लिया गया, जो सबसे नजदीक इस वक्त में अमित शाह और नरेंद्र modi के।
तो क्या सुनील बंसल के जरिए एक पहला मैसेज है? दूसरा मैसेज है संसदीय बोर्ड के भीतर से नितिन गडकरी को हटाना। और यह सवाल RSS को लगातार खाए जा रहा है कि उससे पूछा क्यों नहीं जाता है। राजनीतिक तौर पर RSS दखल नहीं देती है सत्ता और सरकार के बीच में, कहती भी नहीं है, लेकिन समान तौर पे समन्वय और संवाद बनाया जाता है। यह संवाद ना तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री को बदलते वक्त बनाया गया, ना ही गुजरात में मुख्यमंत्री समेत समूची सरकार को बदलते वक्त बनाया गया। और एक के बाद एक संगठन में जो हस्तक्षेप राजनीतिक सत्ता के पाने के तमगे के साथ जो bjp के भीतर से राजनीतिक सत्ता यानी मौजूदा वक्त में अमित शाह या नरेंद्र modi कर रहे थे, उसको लेकर पहली बार उफान RSS के भीतर उठा है। और रायपुर में आज से बैठक शुरू हुई है, समन्वय बैठक। RSS के 36 संगठन के जो सिरमौर होते हैं उनकी मौजूदगी होती है। क्या किया, क्या उपलब्धि की, आने वाले वक्त में क्या करेंगे और दृष्टिबोध क्या कहता है, इस पर चर्चा होती है। जेपी नड्डा भी उनमें से एक हैं जो bjp के अध्यक्ष हैं, वह भी पहुंचे हैं। लेकिन आज से बैठक और कल 15 राज्यों के प्रभारियों को बदलना, आज से बैठक और उन प्रभारियों में ब्राह्मणों को स्थान देना, यानी जो सोशल इंजीनियरिंग का मादा लगातार ओबीसी और दलित के आसरे चल रहा था, चलाया जा रहा था, उस पर पहली बार ब्रेक लगाया गया। इस ब्रेक से पहले उत्तर प्रदेश से संकेत दिए गए थे कि आप yogi adityanath को नहीं हटा सकते हैं, RSS पीछे खड़ी है और आने वाले वक्त में यहां के जो संगठन मंत्री होंगे या फिर जो प्रदेश अध्यक्ष होंगे वह RSS के करीब के होंगे, आप किसी को बाहर से लाकर नहीं बैठा सकते हैं। मैसेज क्या है? मैसेज बहुत साफ है कि RSS अब संगठन में सत्ता के दखल को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है। मैसेज यह है कि नितिन गडकरी को जिस तरीके से हटाया गया और सुनील बंसल को अलग अलग जगहों से जो स्थापित किया गया, इसके मद्देनजर सवालों के जवाब आपको देने होंगे, बताना होगा। मैसेज यह है कि 2024 से पहले गुजरात का चुनाव भी है और गुजरात के चुनाव के भीतर जो गुजरात का जो ब्राह्मण तबका है, जिसकी तादाद बहुत कम है, लेकिन इस देश के भीतर में RSS के इशारे से और स्वयंसेवक अगर राजनीतिक कार्यकर्ता के तौर पर bjp के लिए काम कर रहा हो तो अगर वो काम करना बंद कर दे या उलट तरीके से आपके काउंटर में खड़ा हो जाए तो क्या होगा? यह ठीक वैसे ही स्थिति है जैसे एक वक्त अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी को RSS ने मात दी थी। उस समय दिल्ली की चौकड़ी शब्द चलाया गया था सुदर्शन जी के जरिए, जो उस वक्त सरसंघ चालक थे। उस वक्त दूसरे नंबर पर मोहन भागवत हुआ करते थे, जो अब पहले नंबर पर हैं। वह भी इन स्थिति को समझ रहे हैं कि वैचारिक तौर पर, विचारधारा के तौर पर नरेंद्र modi सत्ता के लिए इतनी आगे निकल गए हैं कि राजनीतिक जीत के अनुसार ही सारे पत्ते फेंटे जाते हैं और उन पत्तों को फेंटने के दौरान ऐसे लोगों की नियुक्ति होती है जो उनके इशारे पर काम करें। यह इशारा bjp के अध्यक्ष पद पर सबसे पहले प्रयोग के तौर पर लाया गया। एक वक्त अमित शाह थे, आज की तारीख में जेपी नड्डा हैं। कोई हटकर इस वक्त राजनीतिक बिसात से हटकर bjp अध्यक्ष काम नहीं कर सकता है, लेकिन दबाव RSS का और दबाव के साथ साथ मुखालफत और उसके साथ साथ आने वाले वक्त में राजनीतिक चुनाव को लेकर जो चुनौती देने का सवाल संघ के भीतर खड़ा हुआ है, उससे एक बेचैनी राजनीतिक सत्ता को दिल्ली में हो चली है। संघ के भीतर तीन सवाल हैं। क्या आने वाले वक्त में नरेंद्र modi को बदला नहीं जा सकता है क्या? bjp के भीतर से कोई दूसरा निकल के नहीं आएगा क्या? क्योंकि राजनीतिक तौर पर संघ भी मान रहा है कि विपक्ष से इस दौर में कोई खतरा नहीं है, यानी चुनावी जीत निश्चित है। तो जब चुनावी जीत निश्चित है तो ऐसे में संघ के स्वयंसेवक उस विचारधारा को आगे ले जाना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, जिसके जरिए उनके अपने अस्तित्व को लेकर आने वाले वक्त में कोई सवाल ना उठे। समन्वय बैठक के भीतर जो रायपुर में हो रही है उसमें इन सवालों पर भी गौर है और इस पर भी सवाल है कि दरअसल आप जब नई नियुक्ति करते हैं या किसी को हटाते हैं तो जानकारी क्यों नहीं देते हैं। वह भी आज तक के इतिहास में संसदीय बोर्ड में जब फेरबदल होता है तो RSS को जानकारी दी जाती रही है, इस बार क्यों नहीं दी गई? कर्नाटक और गुजरात के मुख्यमंत्रियों को बदला गया, कोई जानकारी क्यों नहीं दी गई? कर्नाटक में तो आप ऐसे शख्स को ले आए जिसका कोई RSS से लेना देना नहीं है, बोहमई के बेटे हैं, जनता दल से जुड़े रहे और उस वक्त तो मुकुंद जो बैठे हुए थे ज्वाइंट जनरल सेक्रेटरी के तौर पर बेंगलोर में, उनकी भी जानकारी में नहीं आया कि आप ये परिवर्तन कर रहे हैं या इस परिवर्तन की जानकारी उनको देनी चाहिए। कुछ ऐसी स्थिति गुजरात में भी बन गई, यानी राजनीतिक तौर पर दक्षिण का दरवाजा bjp के लिए खुल जाए, इसका बाखूबी पूरा प्रयास RSS ने किया, अपनी शाखाओं के जरिए, अपनी पहल के जरिए, अपनी राजनीतिक मशक्कत के जरिए, जो कि सामाजिक सांस्कृतिक संगठन के तौर पर भी है। फिर भी आपने राजनीतिक जीत के लिए एक झटके में ना तो आप जातियों के मेल मिलाप के भीतर उन नेताओं को खोज पाए जो RSS से निकले हुए हैं, उसके बावजूद भी आप आगे बढ़ते चले गए।
सवाल यह पहली बार निकल कर आया कि अब बंगाल में मंगल पांडे, झारखंड में लक्ष्मीकांत वाजपेयी, त्रिपुरा में महेश शर्मा, इन ब्राह्मणों की जरूरत क्यों पड़ गई? सवाल यह भी निकल कर आया, हरियाणा में विप्लव देव, मध्य प्रदेश में मुरलीधर राव, राजस्थान में अरुण सिंह, इनकी जरूरत क्यों पड़ गई? पंजाब में विजय भाई रूपाणी गुजरात के भेजे गए, महाराष्ट्र के तावड़े जो हैं उनको बिहार भेजा गया, इनकी जरूरत क्यों पड़ गई? जबकि इसके ठीक समानांतर इससे पहले की जो परिस्थिति थी वो संगठन और संघ की धारा के विपरीत जा रही थी। तो क्या इसको पटरी पर लाने का पहला काम इसलिए किया गया क्योंकि खतरे की घंटी बज रही है दिल्ली की सत्ता के सामने भी कि अगर RSS रूठ गया तो कहीं 2024 में मुश्किल ना हो जाए, RSS रूठ गया तो गुजरात में जीत को लेकर भी मुश्किल ना हो जाए। और गुजरात का प्रयोग RSS के लिए भी महत्वपूर्ण है और bjp के लिए भी महत्वपूर्ण है। अपने तौर पर RSS के स्वयंसेवक जो हैं, जब वो एनालिसिस सर्वे के अनुसार करते हैं, दूसरा सर्वे bjp अपने तौर पर करती है, और दोनों के सर्वे को मिलाइएगा तो तकरीबन 28 सीट ऐसी आ रही है जो मुश्किल में है। 28 सीट का मतलब यह होता है कि इस वक्त 99 सीट है। 28 सीट कम कीजिएगा तो एक झटके में 71 पर आ जाइएगा। बहुमत के लिए 92 सीट चाहिए और वैसे ही चीजें डगमगा जाएगी। अगला सवाल यह है, क्या RSS bjp को साइडलाइन करने के लिए या मौजूदा वक्त में राजनीतिक सत्ता को एक झटका देने के लिए कहीं गुजरात में कोई नया प्रयोग करने की दिशा में तो नहीं बढ़ेगी? क्योंकि अगर सरकार को बदल दिया गया पूरे के पूरे तरीके से तो जाहिर है जो दशकों से वहां पर विधायक काम कर रहे थे इस बार उनकी टिकट भी कटेगी। तो उनकी टिकट कटेगी तो वो कहां से खड़े होंगे? समानांतर तौर पे खड़े होंगे या कोई पॉलिटिकल पार्टी जो वहां पर धीरे धीरे घुसने का प्रयास कर रही है उसको समर्थन देते हुए कहीं RSS उसे खड़ा तो नहीं कर देगी और उन विधायकों की टिकट उस पॉलिटिकल पार्टी के जरिए तो नहीं दिला देगी? डर तो है दिल्ली में इस बात को लेकर, क्योंकि जो सीटों का जिक्र करने जा रहे हैं वो दरअसल संकट की सीटें हैं गुजरात की। राजनीतिक तौर पर यह पहला प्रयोग उस दिशा में ले जाता है जहां RSS राजनीतिक सत्ता जो दिल्ली में बैठी हुई है उसको चेता रही है कि संभल जाइए, संगठन में हस्तक्षेप बंद कीजिए, हर चीज को राजनीतिक प्रयोगशाला के तौर पर देखना बंद कीजिए। हिंदुत्व की प्रयोगशाला चलेगी, इस देश के भीतर में वैचारिक प्रयोगशाला चलेगी, विचारधारा के आश्रय प्रयोगशाला चलेगी, लेकिन राजनीतिक जीत हार में इस देश की जातियों को मत देना, इस देश की जातियों के भीतर उस संगठन पर स्थापित करके विचारधारा को भी मथने से प्रभावित कर देना, यह नहीं चलेगा। गुजरात के भीतर संत रामपुर, गोधरा, मोरवा, फतेहपुर, दामोई, वागरा, मांडवा जो सूरत में आता है, खेज में जो खास तौर से माटर और थासरा है, खंबाट और उमरेत आनंद डिस्ट्रिक्ट में आता है, बोहोट है, महुआ है, गिरियाघर है, द्वारका है, राजकोट ग्रामीण की सीट है, विरामगम सीट है, साणंद की सीट है, ढोलका सीट है, प्रांतिज सीट है, हिम्मतनगर सीट है, चाना सभा सीट है, मांडवी सीट है, विशनगर सीट है, मेहसाणा सीट है, काली सीट है, विजापुर सीट है। 28 सीटों को लेकर एक संचय की स्थिति में है कि अगर वहां पर जमीन खिसक गई, जो खिसकी हुई पहले भी थी, बहुत कम मार्जिन से आप जीते थे, स्थितियां नाजुक हैं, उसमें अगर RSS सक्रिय हो जाए और RSS अगर ना सक्रिय हो, इन दोनों परिस्थिति को राजनीतिक तौर पर पहली बार bjp के वह कद्दावर नेता जो पूरी बिसात बिछाते हैं समझने के लिए बेचैन हो रहे हैं। तो क्या पर्दे के पीछे RSS एक उंगली से अपने अनुसार राजनीतिक सत्ता को डुला रही है और दूसरी उंगली से उसको एहसास करा रही है कि हमारी उंगलियों के तार अगर जरा से इधर से उधर हो गए तो आप भी डोल जाएंगे और bjp के भीतर से हम किसी ना किसी को वैकल्पिक तौर पर खड़ा कर देंगे, क्योंकि 2013 में जब आपको खड़ा कर सकते हैं तो 2024 में किसी और को खड़ा क्यों नहीं कर सकते हैं? यह सवाल दिल्ली के लिए परेशानी का सबब है। यहां पर दो बातें और गौर करने की है। एक तरफ ब्लू आइड बॉय के तौर पर yogi adityanath इस वक्त RSS के लिए बने हुए हैं, यानी बहुत शानदार तरीके से वो स्थापित हैं। दूसरी तरफ वैचारिक और विचारधारा के तौर पर एक सवाल यह भी उठ रहा है कि अमित शाह कॉम्पिटिवली नरेंद्र modi वैचारिक और विचारधारा के तौर पर कहीं ज्यादा सटीक हैं। यह एक दूसरी बात उभर रही है। तीसरा सवाल है, जब जनवरी के महीने में bjp के नए अध्यक्ष का जिक्र होगा तो क्यों नहीं अभी तक के खामोश रहने वाले राजनाथ सिंह को वहां पर ले आया जाए और राजनीतिक तौर पर bjp को नई दृष्टि के साथ मथा जाए और उनके साथ उनका अनुभव भी काम करेगा और राजनीति भी उस काम करेगी उस दिशा में जहां पर अभी तक इस बात को लेकर चर्चा होती थी bjp के गलियारों में कि yogi adityanath भी राजपूत और राजनाथ सिंह भी राजपूत, तो एक दूसरे से टकराएं या एक दूसरे का विकल्प बन जाएं, राजनीतिक पत्ते ऐसे दिल्ली में बैठकर फेंटे जाएंगे, बताया जाएगा। लेकिन अब स्थिति ऐसी यूपी को लेकर तो नहीं है। तो क्या एक नई परिस्थिति में bjp को लेकर RSS मथने की दिशा में बढ़ रही है? यह ठीक वही परिस्थिति है जब एक वक्त RSS के भीतर यह सवाल उठा था कि अब बुजुर्ग नेताओं को छोड़कर युवा को सामने लाने की जरूरत है और बुजुर्गों का पूरा साथ दीजिए, उनके अनुभव को लीजिए, लेकिन राजनीतिक तौर पर चेहरा अब नए चेहरे के साथ उभारने की जरूरत है। क्या 2024 इस बात का दोहराव तो नहीं हो रहा है? क्योंकि राजनीतिक सफलता अगर आपके लिए हर मापदंड है, तो एक राजनीतिक हार तो उस पूरे मापदंड को एक झटके में खत्म कर देगी। तो यह राजनीतिक प्रयोग क्या गुजरात में हो जाए? क्योंकि गुजरात में जिस तर्ज पर संघ की सक्रियता सड़कों पर नजर आ रही है, वो किसके लिए नजर आ रही है, यह अपने आप में एक खोजी पत्रकारिता की दृष्टि से काम करना पड़ेगा। वह भीड़ कौन है जो सड़क पर इस वक्त bjp के खिलाफ है? वह भीड़ कौन है जो लगातार उन सवालों को उठा रही है कि 27 साल से bjp सत्ता में, लेकिन कुछ क्यों नहीं मिल पा रहा है? और जरा स्थितियों को पलटिएगा तो सही मायने में इन 27 वर्षों में योगदान मौजूदा वक्त में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi का ही गुजरात में रहा है। उस वक्त जब मुख्यमंत्री नहीं थे तो महामंत्री थे, प्रचारक से निकल कर आए थे और महामंत्री के तौर पर संगठन को मथ रहे थे। उसके बाद मुख्यमंत्री और फिर प्रधानमंत्री, यह एक उनका पूरा सफर है। तो क्या मौजूदा वक्त में जब RSS के प्रचारक संगठन को संभालने के लिए bjp में जाते हैं या राजनीतिक तौर पर सक्रिय होते हैं, तो पहली बार RSS की विचारधारा माइनस होकर राजनीतिक सत्ता के करीब पहुंचकर राजनीतिक सत्ता के लाभ और मलाई खाने की परिस्थिति में प्रचारकों को शामिल तो नहीं किया जा रहा है? किया जा रहा है। यही तो सवाल RSS के भीतर सबसे बड़ा हो चला है। और यहां पर गौर करने की बात यह है कि जो गुजरात और कर्नाटक के चुनाव हैं वह कहीं ना कहीं RSS के लिए एक नई प्रयोगशाला है। उस प्रयोगशाला के तहत वो अपनी बिसात गुजरात में एक तरफ और कर्नाटक में दूसरी तरफ बिछा रहा है, क्योंकि सच कर्नाटक का भी यही है कि 224 सीट में से जब चुनाव हुए थे 2018 में तो bjp को सिर्फ 104 सीटें मिली थी, 36% वोट मिले थे। congress को 38% वोट मिले थे, सीटें 80 मिली थी और जेडीएस 7 थी, जेडीएस को 37 सीटें मिली थी और 18% वोट मिले थे। यानी इस लिहाज से समझिए तो सरकार तो बन गई थी congress और जेडीएस की। इस बार बोम्मई के बेटे को साथ लाकर जेडीएस को कैसे तोड़ा जाए, इस राजनीति का पाठ कर्नाटक के भीतर मौजूदा वक्त में modi सत्ता और जो चाणक्य हैं उनके जरिए खेला गया। RSS इसे भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है, तो इसका मतलब यह माना जाए कि कर्नाटक के भीतर सक्रिय RSS का कोई महत्व नहीं है। और राजनीतिक गोटियों को बिछाने के लिए अगर जेडीएस और जनता दल के नेता को आप ले आते हैं जिनका कोई संवाद RSS से नहीं है, तो उस राज्य के भीतर में RSS क्या करे? और जिस विस्तार का जिक्र बार बार हो रहा है कि modi सत्ता के दौर में RSS का बहुत विस्तार हो गया, तो सच यह है कि RSS का विस्तार शाखा के तौर पर और वैचारिक तौर पर, जमीनी तौर पर उतनी बड़ी तादाद में नहीं हुआ जितनी बड़ी तादाद में bjp ने अपना राजनीतिक विस्तार अपने लोगों को साथ कर दिया वहां पर, जहां सदस्य संख्या 18 करोड़ तक पहुंच गई, जो bjp बताती है। यानी RSS की मौजूदगी bjp के सत्ता में रहते हुए अगर होती रहेगी तो जिस दिन सत्ता गई उस दिन RSS खत्म। उसको बचाने की सोच भी पहली बार संगठन को कैसे बनाया जाए और वैचारिक तौर पर कितना पुष्ट किया जाए, इस दिशा में बढ़ चुके हैं। आखिर में 3-4 सवाल बड़े महत्वपूर्ण हैं। पहला प्रयोग, गुजरात और कर्नाटक में राजनीतिक तौर पर अगर RSS कर देगी तो 2024 की राजनीतिक बिसात modi से छिटक सकती है। यह पहला संदेश है। दूसरा संदेश है, संगठन को मथने की कोशिश मत कीजिए, संगठन RSS ही मथेगी। राजनीतिक तौर पर उसे प्रभावित करने की कोशिश मत कीजिए। अगर कीजिएगा तो 2024 आते आते परिस्थितियां आपको नई दिशा में जाती हुई दिखाई देने लगेगी। वह भी चुनौती दिल्ली की सत्ता के लिए है। और तीसरा बड़ा सवाल यह है कि अगर RSS की जमीन ना हो तो bjp अपने बूते अपनी जमीन पर खड़ा हो नहीं सकती है। और bjp के भीतर भी जिस तरीके से कैबिनेट मिनिस्टर्स तक को दरकिनार किया गया और पीएमओ के भीतर ही सारे कामकाज होने लगे और पीएमओ के जरिए ही पूरी सरकार चलाई जाने लगी, उसका असर अब राज्यों पर पड़ रहा है। और राज्यों में भी मुख्यमंत्री का दफ्तर जो है वही मैटर करता है, बाकी किसी मंत्री को कोई नहीं जानता है। इस लिहाज से सेंट्रलाइज करने के बाद स्थितियों ने उस वैचारिक समी को खत्म कर दिया है जिसके आसरे कहीं पर कोई स्वयंसेवक की पहचान हो, वहां के जिला के लेवल के स्वयंसेवक की पहचान हो, प्रचारक की पहचान हो, शाखा लगाने वाले की पहचान हो, और होते होते bjp के नेताओं की पहचान भी गायब हो गई है, क्योंकि राजनीतिक सत्ता की गूंज इतनी बड़ी होती है कि बाकी चीजें मायने नहीं रखती है। तो क्यों नहीं इस राजनीतिक सत्ता को डिगा कर दिखाया जाए क्या? यह भी सवाल और यह भी चुनौती सीधे सीधे दिल्ली में बैठी सत्ता के लिए है। और शायद इसीलिए रायपुर की 3 दिन की बैठक जो समन्वय या तालमेल के लिए बुलाई गई है, उसके एक दिन पहले प्रभारियों को बदला गया है। आने वाले वक्त में अगर दिल्ली की सत्ता संभल गई तो बहुत सारे परिवर्तन नजर भी आएंगे और संसदीय बोर्ड के भीतर भी कई परिवर्तन नजर आएंगे। और अगर वह अडिग रही और उसके भीतर अगर वही भाव रहा कि हम हैं तभी आप हैं, तो फिर टकराव की यह परिस्थिति शालीनता के साथ गुजरात चुनाव को कैसे प्रभावित करेगी, इसका इंतजार करना होगा। कर्नाटक को कैसे प्रभावित करेगी, इसका भी इंतजार करना होगा। और 2024 आते आते कौन सी नई परिस्थितियों के साथ RSS का उभार कहां से किसके जरिए कौन कराएगा, इंतजार इसका भी करना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।